तो मैं ज़रूर चाहूंगी कि प्लीज आसीम के डाट को जरा घर में भीजेगा ना कहा उनके घरवालों को गाली दी जगरते वक सिधात ने असीम के पिता को भी घसीटा सिधात के इस भीएवियर से गोहर खान काफी नाराज है गोहर ने बिग बॉस मेकर से अपील की है वो फैमली वीक में असीम रियास के पिता को बुलाए वो देखना चाहती है कि सिधात शुकला कैसे असीम के पिता का सामना करते है गोहर खाने ट्वीट कर सिधात शुकला की क्लास लगाई है उन्होंने निखा फिर से घरवालों पर गाली या संचालक खड़ा है उसमें क्या प्रॉबलम है इतने डंकी की चोट पर जा तेरे घरवाले को दी गाली वा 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 अपनी लड़ाई लड़ो यार परिवार को अकेला चोड़ दो बता दे कि गोहर खान ने एक वीडियो भी शेयर किया है Christmas Big Boss Wish and since I love the show so much please मेरी तमना पूरी कर दीजिये आसिम के डाद को प्रीज जभी भी आपका family round होगा please आसिम के डाद को जरूर भेजियेगा घर के अंदर because I really want to see how one person faces the father of the person who is for no reason getting abused in the house आप लड़ो आप लड़ो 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 लड़ के मर जाओ एक दुसरे को गालिया तो निकाली रहे है यार किसी के बाप पर जाने के क्या जरूरत है हर लड़ाई में हर बार आपको बाप के सिवा और को याद नहीं हा रहा तो मैं जरूर चाहूंगी कि please आसिम के डाद को जरूरा घर में भेजियेगा ना आप लड़ो यार लड़कर मर जाओ लेकिन किसी के बाप पर जाने की क्या जरूरत है बनाने कि इससे पहले भी कई बार गौहर खान सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म के जरिये सिद्धा शुक्ला की क्लास लगा चुकी है शुरूरा से ही गौहर का सपोर्ट पारस छाबडा के लिए था फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा